क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, कह रहा है कि परवलय y square equal to eight x के एक स्पर्श रेखा का समीकरण y equal to x plus two है। मान लेते हैं परवलय y square equal to eight x है, जिसकी एक स्पर्श रेखा के का समीकरण जो है y equal to x plus two है। अच्छा, इसको और थोड़ा सा मॉडिफाई करके अगर लिखें, y को उधर ले जाएं तो ये आ जाएगा x minus y equal to minus का टू, और ये बन जाएगा इक्वेशन वन। दूसरा क्या कह रहा है, स्पर्श रे, इस स्पर्श रेखा पर वह बिंदु बताइए। कह रहा है इसी स्पर्श रेखा पे वह बिंदु हमने मान लिया है, वो बिंदु जो है ये है, बताइए जहां से दूसरी स्पर्श रेखा परवलय पर खींची जाए। दूसरी स्पर्श रेखा पर इसी बिंदु से हमने दूसरी स्पर्श रेखा इस परवलय परवलय पर खींची है, और वो कह रहा है कि जो पहली वाली स्पर्श रेखा पर क्या हो, लंब हो, मतलब कि इस पे क्या हो, लंब हो, नब्बे अंश का कोण बनाए, दी गई स्पर्श रेखा पे क्या हो, लंब हो। तो एक काम करते हैं, इसका इक्वेशन दिया गया है, ये पॉइंट हमको चाहिए तो इसका इक्वेशन निकाल लेते हैं। अगर इसका इक्वेशन हमको मिल जाएगा तो दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यानी कि प्रतिच्छेदन बिंदु निकाल देंगे, ये पॉइंट हमको मिल जाएगा। इसका समीकरण हमको गिवन है। अच्छा, इस रेखा को निकाल सकते हैं। अब देखिएगा, जब हमारे पास ये ये हमारे पास परवलय दिया है, और एक बात आपको पता है कि जब हमारे पास परवलय क्या होता है, फोर ए एक्स, जब परवलय फोर ए एक्स होता है तो उसकी जो रेखा होती है, है ना, क्या होती है, जो उसकी रेखा होती है वो हो जाती है हमारे पास y इक्वल टू, यानी कि स्पर्श रेखा जो होती है वो होता है y इक्वल टू, हमने पढ़ा है mx प्लस सी की जगह पर क्या रख देते हैं, a बाई एम। तो निकाल लिया जाए भाई पहले a और m की, m कहां से निकलेगा, m ये रेखा देगी, ये दोनों परपेंडिकुलर है ना, तो इसकी प्रवणता और इसकी लंब रेखा की प्रवणता, तो देखिए ये हमारी मान लो m आ गई, तो इसकी प्रवणता कितनी आएगी, इसकी आएगी एक, y बराबर mx से तुलना करो एक, तो इसकी लंब रेखा की कितनी हो जाएगी, one by minus one by कितना हो जाएगा, माइनस का m, है ना, m वन एम टू बराबर क्या होता है, एम वन एम टू बराबर माइनस वन, यानी कि एम टू बराबर क्या होता है, minus one by M one, तो उसकी एक है तो ये माइनस की एक हो जाएगी इसकी प्रवणता, यानी कि m बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे माइनस वन। और देखिए फोर ए बराबर एट दिया है, फोर ए बराबर कितना दिया है एट, तो a बराबर कितना हो जाएगा दो, यानी कि इस रेखा को अब हम समीकरण में बदल रहे हैं, है ना, इस रेखा का समीकरण निकाल लें, y is equal to m का मान है माइनस वन, एक्स हो जाएगा ये, और यहाँ पे एक ही जगह पे टू रखना है तो ये माइनस का टू हो जाएगा, क्योंकि m का मान माइनस वन रखेंगे तो माइनस का टू हो जाएगा। और इधर हम इधर भेजेंगे इसे तो ये वाली रेखा का, ये वाली रेखा का जो समीकरण आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, x प्लस वाई बराबर माइनस टू। कितना आ गया भाई, दूसरे वाली का आ गया x प्लस वाई बराबर भी आ गया माइनस का टू, है ना, ठीक है, यही आएगा बिल्कुल, है ना, उसमें नो चेंज।
एक आ गया हमारा x minus y equal to minus two पहले से गिवन था, और दूसरा क्या आ गया x plus two x plus y बराबर माइनस का टू, दोनों को सॉल्व कर लिया जाए तो यहाँ से हमको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल जाएगा, इन दोनों बिंदुओं का कटान, इन दोनों रेखाओं का कटान बिंदु मिल जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, टू एक्स बराबर माइनस का फोर आ जाएगा और एक्स बराबर माइनस का टू आ जाएगा। अच्छा, एक्स बराबर माइनस का टू मिल गया, उठा के रख दो वाई में, यहाँ पे रखेंगे तो आ जाएगा x की जगह माइनस दो, तो y बराबर माइनस का y बराबर आ जाएगा जीरो आ जाएगा, माइनस दो माइनस दो इधर रहेगा, दोनों कैंसिल, y बराबर जीरो, यानी कि माइनस का y बराबर जीरो मतलब y बराबर जीरो, तो ये पॉइंट क्या बन जाएगा, ये वाला जो पॉइंट बन जाएगा हमारा, x का मान कितना आया माइनस का दो, y का मान कितना आया zero, minus two comma zero. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन डी जो होगा वो इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।